Hero electric ने नए electric scooter हीरो एडी को लॉन्च किया है। कंपनी ने इस वाहन को खास तौर पर उन ग्राहकों के लिए बनाया है जो अपनी छोटी दूरी की यात्रा जरूरतों को पूरा करने के लिए एक स्टाइलिश सवारी के विकल्प की तलाश में हैं। हीरो एडी इलेक्ट्रिक स्कूटर की एक शोरूम कीमत बहत्तर हजार रुपये रखी गई है। एक साधारण लेकिन स्टाइलिश बॉडी डिजाइन के साथ और कई फीचर्स से लैस हीरो एडी यात्रियों को सुविधाजनक सवारी देने का वादा करता है। खास बात यह है कि हीरो एडी को चलाने के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं कराना पड़ेगा। इसके साथ ही इसे चलाने के लिए ड्राइविंग लाइसेंस की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि हीरो एडी एक लो स्पीड स्कूटर है। हीरो एडी इलेक्ट्रिक स्कूटर को दो रंग विकल्पों में उपलब्ध कराया गया है। इसमें पीला और हल्का नीला रंग शामिल है। हीरो एडी को उन ग्राहकों के एक खास समूह के लिए डिजाइन किया गया है जो कम दूरी तय करने के लिए इलेक्ट्रिक टू व्हीलर चाहते हैं। हालांकि इलेक्ट्रिक स्कूटर की रेंज का खुलासा नहीं किया गया है, लेकिन कंपनी इस बात का खुलासा किया है कि उत्पाद find my bike, e-lock, large boot space, follow me headlamps और रिवर्स मोड जैसे फीचर्स के साथ आता है। Hero Electric अपने उत्पाद के पॉल्यूशन फ्री रहने की साख को रेखांकित करना जारी रखे हुए है और कहता है कि हीरो एडी उसी दिशा में एक कदम है। Hero Electric के एमडी नवीन मुंजाल ने कहा, हीरो में हम अपने आगामी उत्पाद हीरो एडी की घोषणा करते हुए रोमांचित हैं, जिसमें स्मार्ट फीचर्स और स्टाइलिश लुक्स को मिलाकर एक जबरदस्त ऑन रोड मौजूदगी होगी। इस स्कूटर को ग्राहकों के एक परेशानी मुक्त सवारी अनुभव के साथ कार्बन मुक्त भविष्य की दिशा में योगदान करने के व्यक्तिगत प्रयासों को ध्यान में रखते हुए डिजाइन किया गया है। Hero Electric भारत में इलेक्ट्रिक टू व्हीलर स्पेस में एक पावर प्लेयर है और हाल ही में घोषणा की कि वह अपने उत्पादों की बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए लुधियाना में अपने प्लांट में उत्पादन क्षमता बढ़ा रही है। कंपनी के देश भर में 750 से अधिक बिक्री और सर्विस आउटलेट भी हैं और अपने ग्राहकों के लिए चार्जिंग बुनियादी ढांचे में सुधार की दिशा में काम कर रही है। Hero Electric ने अब तक देश में विभिन्न इलेक्ट्रिक मॉडल की लगभग 4.5 लाख यूनिट्स की बिक्री कर डाली है।